नमस्कार दोस्तों, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज मैं देसी चनों से चटपटी नमकीन बनाने वाली हूँ। इसे चना पटाखा भी कहते हैं। चना पटाखा नमकीन बनाने के लिए हमने एक कटोरी देसी चने लिए हैं। इन चनों को हमने अच्छे से धोकर आधा चम्मच बेकिंग सोडा डालकर ओवरनाइट के लिए सोख होने रख दिया था। तो देखिए हमारे चने अच्छे से फूल गए हैं। अब हम इनका पानी निकाल देंगे और इन्हें हम अच्छे से धो लेंगे। चने अच्छी तरह से धुल गए हैं। चनों को अच्छी तरह से सुखाना है। चनों को सुखाने के लिए किचन टॉवल ले लिया है। इस पर चनों को डालकर अच्छे से पोंछ लेंगे। चनों को अच्छे से पोंछ लिया है। अब इसे आधा घंटे के लिए हवा में छोड़ देंगे। कढ़ाई गैस पर रख दी है। अब ये कढ़ाई गर्म हो गई है। इसमें तेल डाल देंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। हमारा तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो हम अब इसमें चने डाल देते हैं। चने डालने के बाद गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इन्हें चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। चने फ्राई हो गए हैं। इन्हें चेक करने के लिए एक चमचे में करके हिला के देख लेंगे। अगर ये आवाज़ करेंगे तो फ्राई हो गए हैं। चनों से आवाज़ आ रही है। चने हमारे अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं तो अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। चने हमने एक जाली के ऊपर निकाले हैं, नीचे थाली लगा ली है जिससे इन चनों का एक्स्ट्रा तेल निकल जाए। इसी तरह से हम सारे चनों को फ्राई करके तैयार कर लेंगे। सारे चने फ्राई हो गए हैं तो अब चनों में डालने के लिए मसाला तैयार कर लेंगे। मसाला बनाने के लिए दो चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच अमचूर पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच साबुत जीरा, चार पांच लौंग, एक टुकड़ा दालचीनी। इन सबको मिक्सर जार में डालकर पीस लेंगे। मसाला पीस के कटोरी में निकाल लिया है और एक कटोरी में नमक ले लिया। अब हम चनों में एक चम्मच मसाला और स्वाद अनुसार नमक डालकर मिक्स कर देंगे।
हमने मसाला अच्छे से मिक्स कर लिया है। देखिए हमारी चना पटाखा नमकीन बनकर तैयार है। बहुत अच्छी बनी है। तो आप भी बनाइए, खाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारी रेसिपी को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। जय हिंद, जय भारत।